हेलो, तो चलिए आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ टेंथ क्लास के जो है इस बार 2024 के हिंदी के पेपर सॉल्व। पूरे आप लोग को सॉल्व पेपर मैं आज आप इस वीडियो के माध्यम से आप लोग को दिखाने जा रही हूँ। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोग का जो है निम्नलिखित प्रश्नों के सही सही विकल्प चुनिए और चुनना है, ठीक है। इसको हम लोग एमसीक्यू भी बोलते हैं। तो पहले आया है बंगाली सा लगने वाला कस्टम अधिकारी का नाम क्या था? तो सुनील दास गुप्त, इसका सही आंसर होगा, ठीक है। लहना सिंह किसके यहाँ आया था? तो मामा के यहाँ आया था, ठीक है। नन्हा संगीतकार कहानी के कहानी कहानी के कहानीकार का नाम क्या है? मतलब उसके रचना का जो है, जो रचयिता है उनका नाम क्या है? तो इसमें सबसे बड़ी बात है, आप किसी में भी टिक किए होंगे तो आपका राइट हो जाएगा, क्योंकि इसमें सारा जो है आंसर रॉन्ग दिया है, ठीक है। तो इसमें से आप लोग कोई भी टिक करते हैं तो आपको मार्क्स मिलेगा, ठीक है। आत्मत्राण कविता में कवि किस पर जय करने के लिए ईश्वर से प्रार्थना करें? तो दुख पर, ठीक है। सुबह सुबह ट्रांजिस्टर में क्या बजने लगा था? राष्ट्रगान, ये, ठीक है। नीड़ का निर्माण फिर फिर किस प्रकार की कविता है? तो ये होगा आशावादी कविता है, ठीक है। बिस्मिल्लाह खां साहब के बचपन का नाम क्या था? अमीरुद्दीन, ठीक है। बृहद संहिता के रचनाकार हैं वराह मिहिर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, बिस्मिल्लाह खां के बड़े भाई का नाम क्या था? श्यामुद्दीन, ठीक है। समास के कितने भेद होते हैं? छह। जिस समास में अन्य अर्थ की प्रधानता हो उसे कहते हैं हम लोग बहुव्रीहि समास, ठीक है। अपादान कारक की विभक्ति क्या है? शे। मैं आप लोग को का, इसका एक शॉर्ट वीडियो भी पोस्ट की हूँ कारक की, कि कैसे हम लोग पहचानते हैं, उसमें मैं बताई हूँ, ठीक है। मैं पेंसिल से चित्र बनाता हूँ, इस वाक्य में शे किस कारक का चिन्ह है? तो करण कारक होगा, क्योंकि अपादान भी कारक का भी चिन्ह क्या होता है? से ही होता है। लेकिन जब अलगाव का बोध होता है तो वहां पर शे तब अपादान कारक होगा, नहीं तो जहां पर अलगाव का बोध नहीं होगा वहां करण कारक होगा, ठीक है। मेरे द्वारा गाना गाया, इस वाक्य में वाच्य कौन सा रूप है? तो कर्मवाच्य है, क्योंकि यहाँ पर मेरे द्वारा यानी मेरे से है जो कुछ क्रिया हो रही है, इसलिए यहाँ पर कर्म का हो रहा है, इसलिए कर्मवाच्य होगा, ठीक है। विजया पत्र लिखती है, इस वाक्य में कौन सा वाच्य है? तो कर्मवाच्य होगा, क्योंकि विजया जो है वो पत्र लिख रही है, ठीक है, कर्म कर रही है। जिसमें समासिक पद का पूर्व पद गौण और उत्तर पद प्रधान हो उसे कहते हैं तत्पुरुष समास, ठीक है।
परिश्रमी छात्र अवश्य सफल होंगे। यह कौन सा वाक्य है? सरल सा वाक्य है, इसमें ना कोई संयुक्त है ना कोई मिश्र वाक्य, ठीक है। अब चलिए, अब हम लोग क्या है, निम्नलिखित में से किन्हीं उन्नीस प्रश्नों के उत्तर दीजिए, ठीक है, अधिकतम बुझ शब्द में। ये आप लोग का एसक्यू टाइप है, तो इसे हम लोग देखते हैं, ठीक है। रंग्या जलते घर में क्यों कूद पड़ा? तो वो अपने मास्टर जी के चप्पल लेने के लिए कूद पड़ा था, ठीक है। हेनरिक कहाँ पैदा हुआ था? तो हेनरिक जो है पोलैंड में 1846 ईस्वी में पैदा हुआ, ठीक है। लहना सिंह फौज में किस पद पर था? तो वो फौजी में सिपाही था, ठीक है। तो लहना सिंह जो है सिपाही के पद पर, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन है हमारा, तेरी कुड़मई हो गई, यह किसका कथन? ये लहना सिंह का है, ठीक है। लाहौर बहुत याद आता है, किसे लाहौर बहुत याद आता है? तो रबिया बीबी, ठीक है। किसके बिना संशय की गांठ नहीं छूटी? तो ईश्वर, ठीक है। नौरंगिया ने क्या गिरवी रखा था? गहने। रामदास क्यों उदास था? क्योंकि उसकी हत्या होने वाली थी। आत्मत्राण गीत में कवि ने किस चीज की प्रार्थना की है? तो आत्मत्राण कविता में यही गीत में यही प्रार्थना करते हैं कि हमें भले ही संकट में आप मेरा साथ ना दो, लेकिन जब भी संकट से लड़ने के लिए मुझे क्या दे, बहुत शक्ति दे, मुझे सहायता दे, मुझे ये शक्ति प्रदान करे, ठीक है, और मैं उससे डगमगाऊं नहीं, ठीक है। यही सब लिखना है और कुछ नहीं, यही प्रार्थना की थी। नीर का निर्माण फिर फिर का क्या आशा है कि एक बार अगर हम लोग टूट जाते हैं तो फिर से हमें क्या उठकर खड़ा होना चाहिए, यानी कि हमें निर्माण करने से पीछे नहीं हटना है, ठीक है। धूमकेतु क्या है? तो धूमकेतु पुष्पल तारा को कहते हैं। धूमकेतु दो शब्दों से बना है, धूम और केतु, ठीक है, इतना लिखिएगा बहुत है। यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी ने हेली के धूमकेतु के पास किस यान को भेजा था? तो जोतो, ठीक है। बिस्मिल्लाह खां किस लिए प्रसिद्ध थे? शहनाई के लिए। बिस्मिल्लाह खां बचपन में किन गायक बहनों के साथ प्रभावित हुए थे? तो इसका आंसर होगा रसूलन बाई, बदूलन बाई, ठीक है। संयुक्त वाक्य क्या है? तो जहां पर दो स्वतंत्र वाक्यों का मेल हो, या तो एक जो है पद, एक वाक्य का जो पद है वो गौण रहे और एक वाक्य का जो, एक वाक्य का जो पद है वो प्रधान रहे, इस तरह भी होता है। या तो जब दो स्वतंत्र वाक्यों का मेल होता है तो वो संयुक्त वाक्य कहलाता है, ठीक है। अब आपादान कारक की क्या परिभाषा होती है? तो आपादान कारक वही होता है कि जिस कारक में क्या है, अलगाव होने का बोध हो, उसे हम लोग आपादान कारक कहते हैं। जैसे उसकी जो है उसको पहचाने का चिन्ह है से, ठीक है।
किसी एक समासिक पद का विग्रह कीजिए और समास का नाम लिखिए। तो बेल गाम यानी जिसका कोई लगाम ना हो, बेलगाम हो, ठीक है। तो ये है अव्ययीभाव समास। पीताम्बर का होगा पीला है जो अंबर, ये होगा बहुव्रीहि समास, ठीक है। महेश गीता पढ़ता है, इस वाक्य को भाववाच में परिवर्तित है, तो भाववाच में परिवर्तित होता है तो से लग जाता है, तो महेश से गीता पढ़ता है, महेश गीता से पढ़ता है, ठीक है। हर तरह के संकटों से घिरे रहने पर भी वह निराश नहीं हुआ, इसे मिश्र वाक्य में कीजिए। वह व्यक्ति, इसका होगा वह व्यक्ति निराश नहीं होता है जो हर तरह से संकटों से घिरा होता है, ठीक है। उससे बैठा नहीं जाता है, इस वाक्य को कृत्य वाक्य यानी कृत्य वाक्य में परिवर्तित कीजिए। तो इसका होगा वह बैठ नहीं सकता, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन है हमारा, लड़के ने घर की राह ली, इस वाक्य को कर्मवाच्य में बदले, तो कर्मवाच्य में परिवर्तित होगा तो वो द्वारा हो जाएगा, तो लड़के के द्वारा घर की राह ली, ठीक है। भाववाच्य क्या है, किसे कहते हैं? तो भाव के अनुसार जब क्रिया में परिवर्तन आए या परिवर्तित हो तो उसे भाववाच्य कहते हैं। उसके बाद है अवयवी भाव समास किसे कहते हैं? तो जिसके प्रधान पद में अवयव आए उसे अवयवी भाव समास कहते हैं, ठीक है। अब चलिए, ये जो है पहला खंड, ये आपके दोनों जो प्रश्न हैं वो आपके दोनों प्रश्न कौन से हैं? नमक के हैं। मैं पहले भी जब आप लोग को सजेशन दे रही थी मैं बताई थी कि हाँ लाइनिंग दी जाएगी और उसके क्या है आप लोग को बताना पड़ेगा कि हाँ ये कहाँ से है, इसका क्या अभिप्राय है, ठीक है, बताना पड़ेगा। अब ये दूसरी जो है ये जो है नौरंगिया से ली गई है, ठीक है। और आगे भी देख सकते हैं आप लोग, इसमें से बहुत सारे मैं सजेशन बताई थी आप लोग को कि हाँ कौन कौन सी आ सकती हैं, तो उसमें से भी बहुत सारे हैं, जैसे कि उसने कहा था कहानी के शीर्षक की सार्थकता अपने विचार व्यक्त करें, ये मैं आप लोग को इम्पोर्टेंस में बताई थी। आत्मतर्क कविता का मुख्य पाद का वर्णन अपने शब्दों में करिए, या तो उसका उद्देश्य दीजिए या तो उसके भाव को स्पष्ट करिए, तीनों का अर्थ एक ही होता है। आप ये मैं आप लोगों को बताई थी, आपको वही लिखना है। रामदास कविता के उद्देश्य का वर्णन अपने शब्दों में करिए। इसमें रामदास कविता से क्या आपको अनुभव हुआ है वो आप लिख देंगे तो भी बहुत है। बिस्मिल्लाह खां के व्यक्तित्व के प्रमुख पहलुओं पर प्रकाश डालिए। हेली की भविष्यवाणी क्या थी, क्या उनकी भविष्यवाणी सत्य हुई, अपने शब्दों में लिखिए। दीपदान एकांकी के शीर्षक की सार्थकता पर अपने शब्दों में टिप्पणी कीजिए और दीपदान एकांकी के उद्देश्य को अपने शब्दों में स्पष्ट कीजिए। ये दोनों क्वेश्चन मैं इंपॉर्टेंट में आप लोग को बताई थी, अगर आप लोग मेरा वीडियो देखे होंगे तो आप लोग को पता ही होगा। उसके बाद जांच अभी जारी है कहानी के शीर्षक के औचित्य पर विचार है, ठीक है। औचित्य मतलब उसका जो मुख्य बिंदु रहा है, कुछ उसमें टेढ़ी बातें रही हैं, ठीक है, यानी उसमें अगर जो मूल बात है उसको, ठीक है, औचित्य का अर्थ होता है उसमें जो मूल है, ठीक है। कर्मनाशा की हार कहानी की मूल संवेदना को अपने शब्दों में लिखिए, या उससे क्या संदेश मिलता है या उसका क्या आशय है, ये कुछ भी प्रश्न आए तो आप लोग यही लिखिएगा। तीसरी कसम कहानी की नायिका हीराबाई का चरित्र चित्रण, ये मैं आप लोगों को बोली थी कि ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये आया भी है, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, हम लोग अगले वीडियो में मिलते हैं। Okay bye.